तो देज कोशन नमबर 67 जिसने अपनों क्या दिया है देर आट 10 पॉइंट्स इन प्लेन आउट और 6 आर पोली लिए इस एन नमबर ऑफ ट्रेंगल आर फॉंट बाइ जो इन पॉइंट की जिरुवत होती है ठीक है तो यह चैनल वो पॉइंट है जो पॉइंट ले लूगा त तो यह तो सिंपल काम है अपनको 10 चीज में से 3 चीज सिलेट करने है तो इसका फॉर्मुला होता है 10 चीज भी ठीक है अब लेकर इसमें एक प्रॉब्लम है अगर यह जो पॉलीनियर पॉइंट है मैंने इन में से वो 3 पॉइंट चुन लिए तो क्या होगा लेट मेरे यह प से 3 पॉइंट में से तीन पॉइंट नहीं जलने है ठीक है तो मैं माइनस कर दूगा 6 c3 चीज तो यह एंट की मेल्यु हो जाएगी अगर मैं इसको कैलकुलेट कर लूँगा तो मेरी एंट की मैल्यू आ जाएगी तो 10c3 की वैल्यू कित्ती होगी 10c3 की वैल्यू होगी 10 into 9 into 7 upon 3 into 2 तो यह हो जाएगा अपना 5 और यहाँ पे होगा 21 21 into 5 which is further equal to 21 into 5 यह हो जाएगा अपना 105 होगा फाइटिंग ठीक है तो यह होगी आपना 105 ओके और 63 की वैल्यू कित्ती होगी 63 की वैल्यू हो जाएगी 6 into 5 into 4 upon 3 into 2 तो यह तो simply आजाएगी 20 ठीक है तो इसमें अपन वैल्यू पुट करेंगे यह हो जाएगा 105 minus 20 is equal to n तो यह कित्ता हो गया 85 तो n की वैल्यू हो गई अपनी 85 which is less than तो n अपना है less than 100 ठीक है तो अपन option match करते हैं इसमें कह दिया है n is greater than 190 यह नहीं होगा इसमें कह दिया है n is less than and equal to 100 तो यह हो सकता है अगला option चेक करेंगे n is greater than 100 यह नहीं हो जागता n is greater than 140 यह भी नहीं हो सकता तो option b सबसे appropriate है तो option b is our required answer झाल को झाल को ढईए कर दो किता है तो यहीं हो झाल कर दो कर दो कर दो कर दो किता है